हेलो एवरीवन, ReenaKitchen में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? I hope आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे। आज नवरात्रि स्पेशल हम आपके साथ में बहुत ही टेस्टी sabudana की खिचड़ी रेसिपी शेयर करेंगे। व्रत वगैरह हम लोग होते हैं तो ये लगता है कि फटाफट क्या बन जाए जिससे हमारी पेट भी भर जाए और मज़े भी आ जाए, मन भी खुश हो जाए खा के। इसके लिए बहुत ही सिंपल तरीके से हम आपके साथ में आज sabudana की खिचड़ी की रेसिपी शेयर करेंगे। तो चलिए इसको बनाते हैं। इसके लिए हमने ले लिए थे एक कढ़ाई। इसमें हम डालेंगे मूंगफली दाना, जिसको हमको पहले रोस्ट करना है मूंगफली दाना को। इसके लिए हम डाल देंगे इसमें एक कप। इसी कप से हमने पहले sabudana को लिया था और उसी कप से हमने पानी लिया था और भिगो दिए थे। आप लोग भी अगर sabudana भिगोएंगे तो जिस कप से आप या बर्तन से, कटोरी से अगर sabudana लेते हैं, उसी चीज़ कटोरी से कप से आप पानी लें और फिर उसको आधे घंटे पहले फूलने छोड़ दें। अब हम मूंगफली को रोस्ट करें, तब तक हमारी sabudana फूल जाएंगी, तब तक हम मूंगफली रोस्ट कर लेंगे। मूंगफली हमारी अच्छे तरीके से रोस्ट हो गई है, हम इसको दूसरे प्लेट में निकाल लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे तेल। हमने मूंगफली का तेल यूज़ किया है क्योंकि हम ये व्रत के लिए बना रहे हैं। आप चाहें तो इसमें देसी घी का भी यूज़ कर सकते हैं अपने पसंद का। अब इसमें हम डाल देंगे साबुत जीरा तड़के के फ़ोरन के लिए, मतलब। अब इसमें हम डालेंगे हरी मिर्च, जिसको हमने बारीक चॉप कर लिया था। जब हरी मिर्च थोड़ा सा हमारी भुन जाए, फिर उसमें हम डाल देंगे बारीक चॉप किया हुआ आलू। इसको हमने बहुत ढेर, बहुत सारे यानी कि दो से तीन आलू लिए थे, छोटे छोटे साइज़ के थे हमारे, इसको हम बारीक चॉप कर लिए थे इस तरीके से। आज तो हम व्रत के लिए बना रहे थे, इसमें लहसुन प्याज वगैरह का यूज़ नहीं कर रहे हैं। आप ऐसे नॉर्मली बनाएं तो इसमें आप अपने पसंद की लहसुन प्याज खाते हो तो आप यूज कर डाल सकते हैं इसमें, लेकिन आज हमने नहीं डाला है क्योंकि हमने ये फास्टिंग के लिए बनाया है, व्रत के लिए। फिर इसमें हम डाल देंगे टमाटर बारीक चॉप किया हुआ इस तरह। फिर इसको भी इसमें मिक्स कर देंगे। जब तक हमारी सब्जियां पक रही तब तक हम मूंगफली हमारी ठंडे हो गई थी तो हम इसका छिलका हटा दिए थे। अब इसको हम कूट लेंगे। मूंगफली कूटना ही कूटें जिससे दरदरा रहे, ज़्यादा बारीक ना हो। फिर इसमें हम डाल देंगे सेंधा नमक। सेंधा नमक का यूज हम इसलिए करें क्योंकि हम बना रहे हैं व्रत के लिए। अब हमारी sabudana भी भिंगो माने फूल चुकी है अच्छे तरीके से। अब इसमें हम डाल देंगे सब्जी में और इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। गैस की आंच हम धीमी रखेंगे और धीमी आंच पे इसको हल्के हल्के भूनेंगे, बीच बीच में इसको चलाते रहे हैं। अब इसमें हम डाल देंगे जो हमने मूंगफली कूट के रखा था वो। देख सकते हैं हमने दरदरा कूटा है, आप भी इस तरीके से कूटें और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे।
इस तरीके से गैस की आँच धीमी रखेंगे तो ये अच्छे से पक जाएँगे हमारे साबूदाने। sabudana की खिचड़ी तैयार है हमारी बनके। एक बार हम चेक करके भी आपको दिखा रहे हैं। आप देख सकते हैं sabudana अच्छे तरीके से दब टूट रही हैं। इसका तो खिचड़ी हमारी बनके तैयार है। अगर हमारी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करें कैसी लगी हमारी रेसिपी आप लोगों को। और फिर हम नेक्स्ट दिन आप लोगों के साथ नए तरीके से नई रेसिपी लेके आपसे मिलेंगे। और ये साबूदाने की खिचड़ी सर्व होने के लिए तैयार है। अब हम इसको सर्व करेंगे। आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। इस तरीके से खिचड़ी बहुत ही सिंपल तरीके से बहुत ही टेस्टी है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आप अपना ध्यान रखें। Take care. Bye bye.